नमस्कार अखबार जगत में आपका स्वागत है इन दो शहर में अनलोक होनी के बाद चोरी की वारदातों में लगा तार इजाफा हो रहा है इसी कड़ी में द्वार का पूरी थाना चेत्र में 36 चोरों ने दो सूने मकान को अपना शिकार बनाया है पहली घटना रिशी पैले की हैं जहां रहने वाले बलवान सिहर राठोर अपने भाई के घर गए हुए थे इसी दोरान चोरों ने उनके सूने मकान को निशाना बनाती हुए नगदी वा जेवरात चुरा लिए इसके साथ ही चोरों ने द्वार का पूरी कॉलोनी में रहने वाले राजेश के सूने घ को अपना निशाना बनाती हुए नगदी वजेवरात पर हाथ साफ कर दिये मामले में पुलीस का कहना है कि चोरी की वार्दातों को देखते हुए पैट्रोलिंग टीम को कॉलोनी में गश्ट करने को कहा गया है वही एक चोरी की सिस्टिवी पुटेच पुलीस को मिली है जिसक तारीक को गए हुए थे कायकरम में और सुवेरे उनके लड़के ने जो की दूसरी जगए रहता है उसने घर पर देखा काला तूटा हुआ है तो सामान चेक किया उसने ख़वर किया उसके पिता जी को कि पापस आये उन्होंने देखा तो उनके घर से कुछ नगदी रुप जार रुपए के आसपास है पुराने जीवर हैं चानी के उतनर करदोना बगएरा है और दूसरा प्रकरण है द्वार का पुरी का जो कि 548 द्वार का पुरी में है जिसमें राजेश धम डेरे यह उनकी सस्वराल से लेगा ते घर पर ताला लगाता है तो इसी प्रकार कि आसपास की है तो अपरात दोनों में काम कर लिए गए हैं इसके लिए तो विवस्ता की गई है मतलब वीट में अरक्षकों को लगा गया है खुपियवाले भून रहे हैं उनको तलास किये जा रहे हैं किये जा रहे हैं मैं थाना द्वार का पुरी से रमेश चंद जोशी शाय को मेरी इच्छा